दिग्गज अभिनेत्री और राजनेता jaya prada जल्द ही गिरफ्तार हो सकती हैं। रामपुर पुलिस उनकी तलाश में है। रामपुर की एम पी और एम एल ए अदालत ने पुलिस अधीक्षक को एक स्पेशल टीम बनाने और पूर्व सांसद को गिरफ्तार कर कोर्ट में सत्ताईस फरवरी को पेश करने का आदेश दिया था। Senior prosecution officer Amarnath Tiwari ने बताया कि इससे पहले भी jaya prada के खिलाफ सात बार गैर जमानती वारंट जारी किया जा चुका है। इसके बावजूद भी वे सुनवाई के लिए कोर्ट नहीं पहुंची। तब जाकर अदालत ने अभिनेत्री को फरार घोषित किया है। आपको बता दें कि jaya prada आचार संहिता उल्लंघन के जुड़े दो मामलों में फरार बताई जा रही हैं। दरअसल jaya prada ने साल दो हज़ार उन्नीस में रामपुर से बी जे पी के टिकट पर लोकसभा चुनाव लड़ा था। चुनाव के दौरान एक्ट्रेस पर चुनाव आचार संहिता के उल्लंघन का आरोप लगा और दो अलग-अलग मामले दर्ज किए गए थे। ये मामले रामपुर की एम पी और एम एल ए कोर्ट में चल रहे हैं, लेकिन jaya prada तय तारीख पर सुनवाई के लिए कोर्ट में पेश नहीं हो रही। नतीजन उनके खिलाफ एक के बाद एक गैर जमानती वारंट जारी होते जा रहे हैं। कोर्ट के आदेश के बाद अब वरिष्ठ अभियोजना अधिकारी की अगुवाई में टीम बनाकर अभिनेत्री को अदालत में पेश करेगी। बता दें कि ये कोई पहली बार नहीं है जब jaya prada किसी विवाद में फंसी हों। अभिनेत्री को पिछले साल चेन्नई की एक अदालत ने पुराने मामले में दोषी पाया था। खबरों के अनुसार jaya prada पर अपने थिएटर के कर्मचारियों को ई एस आई का पैसा नहीं देने का आरोप लगा था और खास बात यह थी कि अभिनेत्री ने खुद अपने ऊपर लगे आरोपों को स्वीकार भी किया था। मामले को खारिज करने की मांग करते हुए लंबे बकाया का भुगतान करने का वादा भी किया, लेकिन अदालत ने उनकी इस अपील को खारिज कर दिया और उन्हें छह महीने जेल की सजा के साथ पाँच हजार रुपये का जुर्माना लगाया। आपकी इस खबर पर क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और देखते रहिए Janhit Times.